हेलो जय हिंद दोस्तों। तो दोस्तों आज अग्निवीर जनरल ड्यूटी और ट्रेड्समैन के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट GK और जीएस का टॉप 25 क्वेश्चन लेकर आया हूं डेली का तरह। तो दोस्तों हमारा जिस स्टूडेंट का इसी एक दो महीने के अंदर एग्जाम है, तो दोस्तों आप ज़रूर इसी वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक बहुत ही अच्छा तरह पढ़ लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में 100% पूछा जाएगा, ऐसे चांस है। तो दोस्तों आप बहुत ही अच्छा तरह देख लीजिए। और जो स्टूडेंट हमारा चैनल में नया हो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, क्योंकि इसी तरह डेली के डेली क्वेश्चन मिलता रहेगा इसी चैनल में। तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। तो दोस्तों देख लीजिए पहला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। तो दोस्तों पहला नंबर क्वेश्चन पूछा गया the largest producer of tea in the world is. देख लीजिए दुनिया में चाय का सबसे बड़ा उत्पादक है कौन सा देश है, बता दो। ए बी सी डी, इसका राइट आंसर बता दो, क्या होगा इसका राइट आंसर। तो दोस्तों बिल्कुल हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना उसका राइट आंसर हो जाएगा option C is the right answer, China होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया, when was the atomic bomb dropped in Hiroshima. देख लीजिए जब हिरोशिमा में परमाणु बम गिराया गया था, कब गिराया गया था बता दो। ए बी सी डी, इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना 6 अगस्त 1945 को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी होगा right answer, option C is the right answer. Next question देखो। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, करंट गवर्नर ऑफ छत्तीसगढ़। देख लीजिए छत्तीसगढ़ का वर्तमान राज्यपाल कौन है बता दो। ए बी सी डी, इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों हमारा जिस स्टूडेंट इसी चारों ऑप्शन के अंदर ऑप्शन डी को चुना, रमन डाके को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया देखो, who is called the father of Sanskrit grammar. देख लीजिए संस्कृत ग्रामर का जो जनक किससे कहा जाता है बता दो। ए बी सी डी, इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन क्या होगा बताओ। बिल्कुल इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन डी को चुना, पाणिनि को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा राइट आंसर, पाणिनि होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 5 number question, Raja Rammohan Roy is related to. देख लीजिए राजा राममोहन राय डैश से संबंधित है, किससे संबंधित है बता दो।
ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन क्या होगा बताओ। बिल्कुल इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना, ब्राह्म समाज को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा option C is the right answer. Next question देखो, सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया? क्वेश्चन पूछा गया है Kanchipuram was on the capital of. देख लीजिए कांचीपुरम एक बार की राजधानी थे, किस के थे, कौन से डायनेस्टी का, कौन से वंश का थे, बता दो। ए बी सी या डी, इसका राइट आंसर बहुत ही अच्छा तरह दे दीजिए। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन के अंदर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना, द पल्लव्स को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा पल्लव वंश होगा राइट आंसर, ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, और दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के पहले हमारा जिस स्टूडेंट इसी एक दो महीने के अंदर एग्ज़ाम दे रहे हो और वही एग्ज़ाम के लिए तैयारी कर रहे हो, तो दोस्तों आपका एग्ज़ाम क्लियर करने का एक ही तरीका है, आप ज़्यादा से ज़्यादा 2014, 15, 16, 17, 18 से लेकर अभी तक 2024 तक जितना भी क्वेश्चन पूछा गया वो क्वेश्चन पढ़ लो, आपका एग्ज़ाम वही क्वेश्चन से क्लियर हो जाएगा। क्योंकि जो क्वेश्चन 2014 में पूछा गया वही सेम टू सेम टाइप का ही क्वेश्चन 2025 में जिगा पूछा जाएगा। तो दोस्तों हमारा जिस स्टूडेंट 2014 से लेकर 24 तक क्वेश्चन पीडीएफ खरीदना चाहते हो तो ओनली 99 रुपया में वो ओरिजिनल क्वेश्चन मिल जाएगा। तो दोस्तों हमारा इसी नंबर है एकेडमी का नंबर, आप कॉल या व्हाट्सअप दोनों ही कर सकते हो। तो दोस्तों आप जरूर इसी नंबर पे कॉल या व्हाट्सअप करके आप पीडीएफ खरीद लो। पीडीएफ किस तरह है एक बार देखो। तो दोस्तों आपका एग्जाम में इस तरह पहले क्वेश्चन पूछा जाता है, ए ए आर ओ अल्मोड़ा का है, जीडी का है, ओके। तो एक एक करके जितने भी, चाहे आप ए आर ओ अल्मोड़ा से हो, A R O Pithoragarh, A R O Hamirpur, A R O Jammu, A R O Srinagar, कोई भी ए आर ओ से हो, सभी ऑल इंडिया का मिलता है। तो दोस्तों इस तरह जितने भी क्वेश्चन पूछा गया एक एक करके सभी क्वेश्चन मिल जाएगा। तो दोस्तों आप जरूर कॉल करो और पीडीएफ ले लो, ओनली 99 रुपया के सभी मिल जाएगा। सेम टू सेम क्वेश्चन रहेगा, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज ही होगा, GK मैथ रीजनिंग साइंस सभी ऑल सेंटर का क्वेश्चन और ऑल सब्जेक्ट का क्वेश्चन रहेगा। तो आप भी कॉल करो और पीडीएफ ले लो, बहुत ए आर ओ रोहित तक का है। इस तरह बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है, आप जरूर कॉल करो ले लो। तो दोस्तों इसी नंबर पे आप कॉल करो और वही ओरिजिनल पेपर लेकर अच्छा तरह पढ़ाई करो, ओनली 99 रुपया में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया, which Indian state does not have a coast line. देख लीजिए किस भारतीय राज्य की तटरेखा नहीं है, बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन क्या होगा बताओ। बिल्कुल इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना, हरियाणा को चुना, बाकी तीनों जो राज्य है ये सभी का कोस्ट लाइन अवेलेबल है, लेकिन हरियाणा का नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, Eight number question, India Young India weekly magazine was started by, देख लीजिए यंग इंडिया साप्ताहिक पत्रिका की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी, बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन क्या होगा बताओ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन डी को चुना, महात्मा गांधी को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा right answer. Okay, next question देखो, क्वेश्चन क्या पूछा गया बताओ। Next, who is the author of national anthem Jana Gana Mana. देख लीजिए राष्ट्रीय गान जन गण मन का रचयिता कौन है, बता दो कौन थे, बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन ए को चुना उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए होगा राइट आंसर, रविंद्रनाथ टैगोर होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, in which state is Akshardham temple located. देख लीजिए अक्षरधाम मंदिर किस राज्य में स्थित है, बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन क्या होगा बताओ। बिल्कुल इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन डी को चुना, गुजरात को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा राइट आंसर, गुजरात होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया, Delhi was earlier known as. देख लीजिए दिल्ली का पुराना नाम क्या है, बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन क्या होगा बताओ। बिल्कुल इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन डी को चुना, इंद्रप्रस्थ को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा राइट आंसर, इंद्रप्रस्थ होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, बारह नंबर क्वेश्चन पूछा गया, term of Rajya Sabha member is. देख लीजिए राज्यसभा सदस्य का जो कार्यकाल है वो कितने वर्ष के लिए होता है, बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन क्या होगा बताओ। बिल्कुल इसका right answer option D is the right answer, six years होगा राइट आंसर, ऑप्शन डी होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तेरह नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछा गया है which disease is caused by the deficiency of iodine in the body. देख लीजिए कौन से रोग शरीर में आयोडीन के कमी से होता है, बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन क्या होगा बताओ। बिल्कुल इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना, गाइटोर को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा option C is the right answer, goitre होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, चौदह नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछा गया where is the Kudankulam nuclear power plant located. देख लीजिए कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संस्था जो स्थित है कहाँ स्थित है बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन ए को चुना, तमिलनाडु को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए होगा राइट आंसर, तमिलनाडु होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, who is the developer of social website Facebook. देख लीजिए सोशल वेबसाइट फेसबुक का जो डेवलपर है, निर्माता है, कौन है बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन ए को चुना, मार्क जुकरबर्ग को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए होगा राइट आंसर, मार्क जुकरबर्ग होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सोलह number question, who is called Mahatma Gandhi the father of the nation. देख लीजिए महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता किसने कहा था बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन बी को चुना, सुभाष चंद्र बोस को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। और दोस्तों हमारा जिस स्टूडेंट अभी तक इसी वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक दिल से लाइक कर दीजिए। और इसी तरह डेली के डेली क्वेश्चन लेना चाहते हो, वीडियो लेना चाहते हो तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। और जो स्टूडेंट बहुत ही अच्छा तरह तैयारी कर रहे हो, करना चाहते हो, तो हमारा वो पीडीएफ है, हमारा मतलब पीवीआर सीआर का क्वेश्चन, वो क्वेश्चन लेकर अच्छा तरह पढ़ाई करो। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखो, क्वेश्चन पूछा गया है who was the first recipient of Dada Saheb Phalke award. देख लीजिए दादा साहेब फाल्के पुरस्कार को प्रथम प्राप्त करने वाला कौन थे बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर क्या होगा बताओ क्या होगा। बिल्कुल इसका right answer option B is the right answer, Devika Rani होगा राइट आंसर। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अठारह नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया, हु डिस्कवर्ड द एटम. देख लीजिए जो परमाणु की खोज की किसने की थी बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन क्या होगा बताओ। बिल्कुल इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना, जॉन डाल्टन को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Indira Gandhi gold cup is associated with which sports. देख लीजिए इंदिरा गांधी गोल्ड कप की किस खेल से संबंधित है बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन क्या होगा बताओ। बिल्कुल इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना, हॉकी को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा option C is the right answer, hockey होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन पूछा गया prime meridian is located at dash degree meridian. देख लीजिए भूमध्य रेखा डैश डिग्री मध्य पर स्थित है, बता दो कितना डिग्री मध्य पर स्थित है, बता दो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन के अंदर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन बी को चुना उसका राइट आंसर हो जाएगा option B is the right answer, zero degree होगा राइट आंसर, जीरो डिग्री होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, पूछा गया which of the following is the hardest substance. देख लीजिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे अधिक कठोरतम पदार्थ है, बता दो कौन सा है, इसका राइट आंसर बताओ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन बी को चुना, डायमंड को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा option B is the right answer, diamond होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, upper house of the Indian parliament is known as. देख लीजिए नॉन एज द, देख लीजिए भारतीय संसद का उच्च सदन को कहा जाता है, किससे कहा जाता है बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन क्या होगा बताओ। बिल्कुल इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन बी राज्यसभा को चुना उसका राइट आंसर हो जाएगा option B is the right answer, Rajya Sabha होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तेईस नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया, skin cancer is the cause of. देख लीजिए स्किन कैंसर का कारण है, किसके कारण होता है बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना, यूवी रे या अल्ट्रावायलेट रे को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा पराबैंगनी किरण होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, चौबीस नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन पूछा गया है was the sorry was known as the the हो गया यहाँ पे फादर ऑफ सिविल सर्विस। देख लीजिए इसे सिविल सर्विस का पिता के रूप से जाना जाता है, बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना, लॉर्ड कॉर्नवालिस को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा option C is the right answer, Lord Cornwallis होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन पूछा गया when was the Tashkent agreement signed between India and Pakistan. देख लीजिए भारत और पाकिस्तान के बीच ताशकंद जो समझौता हुआ था वो हस्ताक्षर हुआ था, किस वर्ष में हुआ था बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बताओ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन बी को चुना, 1966 उन्नीस सौ छियासठ को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। तो दोस्तों 25 क्वेश्चन के अंदर कितना क्वेश्चन आया जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना। और जो स्टूडेंट पीडीएफ खरीदना चाहते हो इसी नंबर पे कॉल करो और पीडीएफ ले लो। बहुत ज़्यादा बच्चे का नौकरी हो जाता है यही क्वेश्चन पढ़कर। डिस्क्रिप्शन में दिया, एक बच्चे कुछ दिन पहले ही वीडियो भेजा तो वो वीडियो लिंक करके लिखा हुआ है, एक बार देख लो, टेलीग्राम में जाकर देख लो। ओके, तो बच्चों अभी कॉल करो और ले लो, 100% लिख देता हूँ, एग्जाम 100% क्लियर होगा। Thank you, जय हिंद।